दोस्तों शालीनी भक्ति सागर पर आपका बहुत बहुत स्वागत है तो गुरू पोर्णी मा की आपको धेर सारी बदाई तो दोस्तों जो कोई है यह गुरू पोर्णी मा के दिन व्रतकता सुनता है उसको चंद्रमा के दोश से मुक्ति मिलती और धनधान्य में वृद्धी तो कोई चैनल पर नहीं आया होंगा तो लाल बटन पर सब्सक्राइब करें और पर क्लिक करें ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें तो आइए सुनते हैं पोर्णी मा गुरू पोर्णी मा की व्रतकता अगर आप अपने जीवन में परेशान रहते हैं और कहीं मुश् लिए गुरू पोर्णी मा का बहुत मोथव हैं गुरू के गुरू वे होते हैं जो अंदकार में प्रकाश लाते हैं अघ्यानता को दूर करते हैं और हम हमें जीवन का सही मार्ग दिखाते हैं गुरू पॉर्णीमा को व्यास पॉर्णीमा और वेद पॉर्णीमा के नाम से भी जाना जाता है यह पर्व हर साल आशाण मास की पॉर्णीमा तिथी को मनाया जाता है गुरू पॉर्णीमा के दिन लोग महर्शि वेद व्यास जी की पुजा करने अपने गुरु जनों का अशिर्वाद लेने जाते हैं तो गुरु मंत्र कुनसा है गुरु मंत्र विश्रवन किया तो भी हमें गुरु के गुरु बल याने अशिर्वाद गुरु का अशिर्वाद हमें प्राप्त होता है तो कुनसा मंत्र है गुरु ब्रह्मा गुरु विश्नु ग महेश के बराबर माना जाता है और उनी की पुजा अर्चना और आराधना करने के लिए गुरू पॉर्णी मा का पावन पर्वो मनाया जाता है। अनुसार आशाण मास के शुकल पक्षन की पुर्णी मा तिती बीच जुलई दिन शनिवार को पाज बचकर उनसाठ मिनिट से शुरू हो गई है और एकिच जुलई दिन रविवार के तीन बचकर चियालेस मिनिट पर खतम होने वाली जिस तिती में सूर्यदय होता है वो तित जुलई ही है ये दि आप भी गुरू पोर्णी मा के दिन व्रत रख कर अपने गुरू जनों का अशिरवात पाना चाहते है चंद्रमाक के दोस्त से मुक्ति पाना चाहते तो यहां आप गुरू पोर्णी मा की कथा सुनकर आप अपने जीवन का लक्ष पा सकते गुरू का शिर्वाद ले सकते तो आई ये श्रमन करते हैं गुरू पोर्णि मा की व्रत कता पोरानिक कता की अनुसार महर्शी वेद व्याज जी को भगवान विश्णु का अंश माना जाता हैं वेद व्याज जी की माता का नाम सत्यवती और पिता का नाम रूशी पराशर था महर्शी वेद वैज जी को बच्पन से ही अध्यत्म में बहुत रूची थी, एक बार उनोंने अपने माता पिता से प्रभू के दर्शन करने की इच्छा प्रकट की, और वन में तपस्या करने की अनुमती मांगी, वेद वैज जी की इस बात को सुनकर उनकी माता ने उने वन जाने को म गया देनी पड़ी, जब वेद वैज जी की वन की और जा रहे थे, तब उनकी माता ने उनको उनसे कहा कि जब तुमें अपने घर की याद आ जाए, तो तुम वापस आ जाना, माता की इस वचन को सुनकर वेद वैज जी वन की तरप चल ले दिये, वन में जाकर वेद वैज जीने कटोर तपश्चा करने लगे, भगवान के अशिर्वात से वेद वैज जी को संस्कुरुद भाशा का ज्यान हो गया, इसके बाद उन्होंने महा भारत, अठरा महा पुरानों येवं ब्रह्मा सुत्र की रचना की लोगों को वेदों का ज्यान देने की वज़से, आज भी इने गुरु पॉर्णिमा के दिन प्रतम गुरु रूप में याद किया जाता है, गुरु पॉर्णिमा के दिन यह वेद वैज जी के इसमें हमें प्रणाम और नमस्कार और गुरु से अशिर्वाद लेना चाहिए, तो यह थी छोटी सी कता गुरु पॉर्णिमा की व् अच्छी लगी तो एक लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और आप कहां से मेरा यो वीडियो सुन रहे हैं अवश्य बताएं